नमस्कार, तो आज मैं बात करने वाला हूं Santosh Trophy की, क्योंकि Santosh Trophy चल रही है और अक्सर जब Santosh Trophy होती है तो काफ़ी काफ़ी जो प्लेयर्स हैं उनकी भी कंप्लेंट होती है, कोचेस की भी कंप्लेंट होती है और फैंस भी देखते हैं कि कुछ तो धांधलियां चल ही रही है, दिखता है। और हर बार आपको Santosh Trophy में कुछ ना कुछ जो है वो स्टेट football एसोसिएशंस की साइड से जो सिलेक्टर्स होते हैं उनके साइड से कुछ ना कुछ गलतियां आपको जो है वो मिलती है। ये फैक्ट है, लेकिन वो कभी कबूलेंगे नहीं, कभी जिंदगी में चाहे यमराज उनके यहाँ तलवार लेके खड़े हो जाए वो नहीं कबूलेंगे, ठीक है। कि कई टीम्स में Santosh Trophy के लिए पैसा लिया जाता है, कई टीम्स में जो है अपनी जान पहचान के प्लेयर्स को जो आगे कर दिया जाता है, ठीक है, और ऐसे ही होता है। और इसी तरीके से Santosh Trophy कई सालों से चली आ रही है, इसलिए उसमें कुछ ही स्टेट है जो अच्छे से कर पा रहे हैं, because वो जो है प्रॉपर खिलाड़ी भेजते हैं। और बाकी कई स्टेट है जो भैया चाचा फूफा इनमें जुगाड़ तुगाड़ लगा के चले जाते हैं। तो इसलिए कई स्टेट है वो आज भी वही हैं और कुछ स्टेट जो ऊपर है वो ऊपर ही है, ठीक है। ये अब कई नए लोग भी इस वीडियो को देख सकते हैं, तो मैं पहले बता दूं Dhanraj Dhurve कौन है, ठीक है, क्योंकि ये, ये सवाल चलते हैं, मुझे पता है। इसलिए अगर आप football के लिए अच्छा करोगे, मैं दिल, बिल्कुल दिल के गहराइयों से आपकी तारीफ करूंगा, लेकिन आप football के लिए बुरा करोगे, इवन आप मेरे बहुत सगे दोस्त भी हो, आप football के लिए कुछ बुरा करोगे तो मैं आपकी गर्दन पकड़ूंगा, ठीक है, मेरे को फर्क नहीं पड़ता। तो आज मैं क्या बात करने वाला, देखो आज मैं ऐसे दो football स्टेट्स की बात करने वाला था, लेकिन एक की मैं नहीं करूंगा because, uh, वहां पे भी बहुत बड़ा कुछ कांड हुआ, ठीक है, और बहुत खतरनाक कांड हुआ। एक्चुअली में उसको पूरे नेशनल मीडिया के सामने आना चाहिए कि, uh, लेकिन उसके बारे में अभी नहीं कह सकता because, uh, मुझे प्लेयर के साइड से परमिशन नहीं मिली है कि उसका नाम उसमें ऐड होना चाहिए या नहीं, ठीक है, क्योंकि मैंने कुछ बोला अगर प्लेयर के करियर पे कुछ हो गया तो उसका जिम्मेदार मैं रहूँगा, इसलिए मैं वो नहीं कर सकता, ठीक है। तो अगर वो प्लेयर मुझे परमिशन देगा मैं उसके ऊपर बोलूँगा, लेकिन अभी या बाद में मैं इनडायरेक्ट वे में मैं बोल दूंगा कि क्या हुआ था बाद में। अभी मैं उसका वेट कर रहा हूँ, प्लेयर के परमिशन का वेट कर रहा हूँ। ये दूसरे स्टेट की बात है, ये मध्य प्रदेश की बात नहीं है। अभी मैं मध्य प्रदेश की एक, एक बात आपको बताने वाला हूँ कि कई ऐसा समझते हैं कि मैं हमेशा स्टेट फेडरेशन के अगेंस्ट में ही बोलता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं भर भर के तारीफ भी करता हूँ, आप कभी नहीं देखते, क्योंकि क्या होता है, जो नेगेटिव इंसान होता है, जो बेईमान होता है, उसको वो बेईमानी तलाशता है, किधर है बेईमानी वाली चीज, कहाँ से मैं करूँ, या नेगेटिव चीजें ढूंढता है, क्योंकि because he is negative, ठीक है। जो पॉजिटिव बंदा होता है वो नेगेटिव चीजों को चल ऐसा करके छोड़ देता है, है ना। तो इसलिए वो इंसान की सोच पे निर्भर करता है। तो मध्य प्रदेश football में अभी फिर से Santosh Trophy जो टीम है उसमें आपने, क्योंकि ये चीज़ें मैं देखता खोजता नहीं हूँ, ये मुझे, मुझ तक पहुंचाई जाती है कि देखो भैया प्लेयर्स कंप्लेन करते, देखो भैया हमारा चांस चला गया, देखो भैया, है ना। जो कोचेस होते बोलते देख भाई देखो हमारे प्लेयर्स अच्छे अच्छे खेलने वाले नहीं लिए गए और किन को खिला रहे हैं। ये ये उनका दर्द जब मुझ तक पहुंचता है ना, तो इसलिए मैं अब मैं यहाँ पर देखिए किसी प्लेयर जिसका किसका सिलेक्शन हुआ किसका नहीं हुआ उसके ऊपर नहीं, जो सिलेक्टर्स है, जो football फेडरेशन हमारा स्टेट का, मैं उसके लिए बोल रहा हूं, उनको बोल रहा हूं कि भाई ये क्या है। अब चलिए मैं सबसे पहले आपसे सवाल पूछता हूं, Santosh Trophy क्या है? Santosh Trophy एक प्लेटफॉर्म है जहां पे यंग प्लेयर्स थोड़े मतलब कि थोड़े मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि जो अबव 18 वाले भी और थोड़े यंग प्लेयर्स जिनको अपना जो टैलेंट है उसको शोकेस के लिए एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है कि यहाँ पे आप अच्छा खेलो, आप अच्छी जगह पहुंच जाओगे। जैसे कि जेसिन टीके निकल के, है ना, जेसिन टीके निकले, देन सहल निकले Santosh Trophy टीम से, तो तो ऐसे प्लेयर्स निकले हैं और भी कई निकले हैं, मैंने बस चंद दो नाम लिए हैं एक एग्जाम्पल के लिए। तो ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे आपको यंग टैलेंट्स को मौके देना है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर Santosh Trophy की जाती है हमारे भारत में। इसलिए यहाँ पे प्रोफेशनल प्लेयर्स को अभी खेलना बंद कर दिया है, है ना। आपने जैसे कि देखा प्रोफेशनल प्लेयर्स नहीं खेलते क्योंकि इंजरी के चांसेस भी रहते हैं इस वजह से। अब देखिए अभी Santosh Trophy की जो टीम बनी मध्य प्रदेश की, उसमें मुझे कोई लेना देना नहीं है कौन खेल रहा है कौन नहीं खेल रहा है, भाई वो उनका उनका अपना है। लेकिन आप देखिए मैच, आप देखिए मध्य प्रदेश वर्सेस तमिलनाडु का मैच आप देखिए, ठीक है, उस मैच को खोलिए, लिंक आप उसको, लिंक उसके आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, नीचे कमेंट में मिल जाएगी। मैंने लिंक डाल रखी है बिकॉज मैं चाहता हूँ कि आप देखें कि क्या है, ठीक है, क्योंकि आप देखोगे नहीं ना तो आप फिर मेरी बात पर विश्वास नहीं करोगे, इसलिए देखो। उसमें आप पहले मिनट से मैच देखोगे कोई कुछ आपको, वैसे तो मध्य प्रदेश की football टीम ने एकदम एकदम रद्दी उसमें गेम प्ले किया, एकदम कुछ नहीं किया समझ लो, हारी है बहुत बुरी और कुछ नहीं किया, वन साइडेड तमिलनाडु ने बहुत अच्छा खेला है। अब उसमें सब कुछ ठीक है, लेकिन मैं आपको सिलेक्शन कैसे कैसे है ना, सिलेक्शन में धांधलियां क्या होती है। 79 मिनट पे जाइए डायरेक्ट 79 मिनट पे, ठीक है, वहां पर 20 नंबर जर्सी में आपको एक प्लेयर दिखाई देंगे, ठीक है, दिखे। अब वो प्लेयर कौन है क्या है मेरे को पता भी नहीं, ना मेरी कोई पर्सनल उनसे कोई चीज है। अब मैं सिलेक्टर्स पे आता हूं वापस, सिलेक्टर्स जिन्होंने भी सिलेक्शन प्रोसीजर को, को मतलब कि सिलेक्शन किया होगा, आप बताइए क्या ये कोई यंग प्लेयर है, क्या ये फिटेस्ट प्लेयर में से कोई है? देखो उनको, देखो आप पूरा आगे तक देखो, 79 से पूरे 90 जहां तक मैच चल रहा है वहां तक आप देखो, थोड़े थोड़े आपको जगह पे दिखेंगे किस वजह से इन प्लेयर को लिया गया है। ये मैं आंसर चाहूंगा, वैसे अगर दे पाए तो बहुत अच्छी बात होगी। शायद ये वीडियो वो सेम प्लेयर भी देखेंगे और वो मुझे एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार गालियाँ भी दे सकते हैं, जो कि मुझे आदत है वैसे डेली खाने की। तो आप भी खुद सोचिए आप क्यों गए टीम में, ठीक है। मैं प्लेयर से तो मेरा मतलब भी नहीं, मैं सिलेक्टर से सवाल कर रहा हूँ कि आपने इनको क्यों लिया, ठीक है। इनकी फिटनेस आप देख सकते हैं। मैं अभी अभी गारंटी से बोल रहा हूं, मिनर्वा के तेरह साल के बच्चा, मिनर्वा का तेरह साल का बच्चा और इनको योयो टेस्ट करवा दो, अगर इन्होंने उस बच्चे को फेल कर दिया ना अभी अगले दो दिन के अंदर बोल रहा हूं मैं, दो दिन के अंदर, ठीक है, दो दिन के अंदर यो यो टेस्ट करवाओ, अगर उस बच्चे से अच्छा स्कोर इनका निकल गया तो भैया मैं ऐसा गाल लेके आऊंगा, मेरे को दो तमाचे मारना दोनों गाल पे एक एक, ठीक है। तो ये मैं आपको पहले बोल देता हूँ, ये मेरी साइड से खुली छूट, ठीक है। दो दिन बाद आप यो यो टेस्ट करवाते हैं इन प्लेयर्स का, जो प्लेयर की मैं बात करूँ twenty number jersey, yo yo test करवाते हैं मिनरवा के अंडर थर्टीन के बच्चे के साथ, अगर वो बच्चे से अच्छा स्कोर निकाल दिया, ठीक है, एक बारह साल के बच्चे से, तो मेरे मुंह पे दो तमाचा मार सकते हैं, कोई आपको कुछ नहीं बोलेगा, ना मैं कुछ बोलूंगा। अब अगर ये यहाँ पे यंग टैलेंट का प्लेटफॉर्म है तो ये यंग कितने यंग है, या आप इनकी हालत देख के बताओ कितने यंग हो सकते हैं। अंडर ट्वेंटी थ्री के प्लेयर है क्या? अगर अंडर ट्वेंटी थ्री के देन उस फिर से सवाल खड़े होंगे भी अंडर ट्वेंटी थ्री के कैसे हैं। फिर उसके बाद अगर मान लीजिए आप एक नजरिए में ये बोलें कि भाई इनको एक्सपीरियंस के दम पे लिया है, Santosh Trophy में किसको एक्सपीरियंस दिखा रहे हैं आप? वहां पे एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, वहां यंग टैलेंट्स चाहिए पहला, और एक्सपीरियंस चाहिए भी तो ऐसा एक्सपीरियंस तो कतई नहीं चाहिए, कतई ना चाहिए। अगर ऐसे एक्सपीरियंस चाहिए तो बाईचुंग भूटिया अभी फिर से सिक्किम की टीम से खेल सकते हैं, ठीक है, लगे तो इंडिया टीम से भी खेल सकते हैं बाईचुंग भूटिया वापस आके, क्योंकि एक्सपीरियंस है। I am Vijayan striker खेल सकते हैं इंडिया टीम से बिकॉज एक्सपीरियंस है, ठीक है। लुइस फिगो, जिडेन सब वापस खेल सकते हैं बिकॉज एक्सपीरियंस है। तो यहाँ पे एक्सपीरियंस तो चाहिए लेकिन फिटनेस भी तो चाहिए। आप उनके रन देख लो कैसे रन कर रहे हैं, मतलब चीजें देखो ना। तो मैं अगर गलत बोल रहा हूं तो भैया मेरे को गलत प्रूव कर दो, ठीक है। मतलब आप गलत करें तो सही है, मतलब आप गलत करें तो चमत्कार, हम उस गलत पे बोल भी दें तो कतई भयंकर वाली चीज हो जा रही है, है ना। तो मेरा कहने का यह है कि ये मैं धांधली, ये धांधली, इसको धांधली कहते हैं साहब, ठीक है। कि आप सोचिए क्या वहां पे और अच्छे प्लेयर्स नहीं है मध्य प्रदेश में? नहीं है तो बताइए, अगर नहीं है देन तो कोई बात ही नहीं है, अगर नहीं है तो ये इतने ही प्लेयर थे तो इसलिए लिया ही, क्योंकि वही है लास्ट मोमेंट, वही है कि भाई लास्ट उतने ही प्लेयर है पूरे मध्य प्रदेश में, अब क्या करना। अगर ऐसा है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है। लेकिन अगर मध्य प्रदेश में इतने सारे जिले हैं, इतने अच्छे अच्छे खेलने वाले खिलाड़ी लोग हैं, अगर वो नहीं, वो नहीं खेलते अच्छा, फिर तो, फिर तो मैं कूद जाता हूँ नाले में, ऐसा है। तो ये सवाल है सिलेक्टर्स से कि क्यों, आखिर क्यों, आखिर क्यों, क्या मजबूरी थी आपकी कि आपने ऐसे प्लेयर्स को लिया। और भी प्लेयर्स है, लेकिन मैं बात एग्जांपल में एक प्लेयर के थ्रू दे रहा हूं ताकि मैं क्लियरली आपको समझा पाऊं। अदर एनालिसिस करने पे आया तो फिर तो मैं आपको फिर ऐसा बताऊंगा कि फिर आप बोलोगे कि भैया टीम ही नहीं बना के भेजते इससे अच्छा तो, ठीक है। तो वो मैं नहीं करना चाहता। मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूं कि कैसे सिलेक्शन प्रोसीजर में धांधलियां होती है, और ये, ये क्लियरली हर बार क्या होता है कि कुछ ना कुछ तरीके से बचते हैं, लेकिन इस बार मशीन से नहीं बच पाए। तो मशीन मैं नहीं हूं, मशीन था आपका टेलीकास्ट करने वाला कैमरा जिसने पकड़ लिया, अरे देखो ये प्लेयर तो यहाँ डिजर्व नहीं करता था, आ गया, ठीक है। तो अब इसके ऊपर, अब इसके ऊपर बोलना, इतने सारे प्लेयर चाहते, इतने सारे कोचेस चाहते, लेकिन वो बोल नहीं रहे। वो बोल रहे कि भाई उनके साइड से मैं उनकी बात को मतलब प्रेजेंट करूं, तो इसलिए मैंने कर दिया अब तक, ठीक है।
तो बताइए, तो ये ऐसा मत सोचना जो है ना कुछ चमचे वीडियो देख रहे होंगे तो ऐसा मत सोचना कि मैंने ढूंढ के कहीं से निकाला है। ये मध्य प्रदेश में बहुत सारे फुटबॉलर्स है जो ये कहना चाहते हैं, बहुत सारे कोचेस है ये कहना चाहते हैं, तो सबके दिल की बात है, ठीक है। लेकिन उन्होंने बोला तो आप जो है कुछ कर लोगे उनके साथ, तो इसलिए ठीक है। तो अब मैं सवाल का जवाब अगर मिल जाए मुझे कहीं वीडियो के थ्रू, कहीं स्टेटमेंट आ जाए, कुछ हो, तो बड़ा अच्छा होगा कि पता चले कि क्यों आखिर लिया गया था इनको, ठीक है। और ऑल इंडिया football फेडरेशन अगर कुछ ऐसा सिस्टम लेके आए कि भाई कुछ तो होना चाहिए ना, मतलब किसी को भी मन मर्जियां खिला लिया जाए अगर सर Santosh Trophy में, तो भाई तो कल मैं भी, मैं मतलब इधर मतलब मैं भी पेट वेट बढ़ा लूँ, कुछ कर लूँ, मैं भी टिच रहूंगा यार, मैं तो Santosh Trophy खेल सकता हूँ, है ना। मैं भी एसीएल इंजरी में भी चला जाता हूँ खेलने के लिए, क्या है वहां पे ऐसा वॉकिंग करके खेलना है अगर तो, है ना, मैं भी वॉकिंग करके तो मैं भी खेल सकता हूँ थोड़ा थोड़ा, है ना, थोड़ी सी जॉग पे आठ की स्पीड पे मैं भी दौड़ सकता हूँ, मैं भी वहां पे खेल लूंगा Santosh Trophy, बढ़िया है। तो ऐसे ही खेलना तो बता दीजिए फिर, है ना। तो ये सवाल आप जो भी है मध्य प्रदेश के फुटबॉलर्स हैं, आप सोचिए इस बारे में कि ऐसा हो रहा है आपका, आपका जो है ना, आप सोच रहे होंगे मैं बहुत मेहनत करूंगा, फिटनेस लेवल ronaldo को फॉलो करूंगा, फिटनेस लेवल अच्छा रखूंगा, ना ना ना, ऐसा ना, ऐसा ना होगा। आपको जो है थोड़ा इधर रहना रहना पड़ेगा मार्केट में, तब होगा, तब होगा Santosh Trophy. समझ में आई बात? ऐसा है भैया। और ये ऐसा कई स्टेट में वैसे तो अभी मैं और भी स्टेट से आई है मुझ तक खबरें, लेकिन वही है कि आ, अब ये मेरा स्टेट है इसलिए मैं एकदम कूद के बोल सकता हूँ। अदर स्टेट में क्या है कि फिर वहाँ के जो लोग हैं उनका नाम आ जाता है, जैसे अनुज शर्मा ने कुछ बोला, अनुज शर्मा के ऊपर जो है बैन लगा दिया गया, ऐसे प्लेयर के जो करियर पे खतरा आ जाता है, तो जिसकी वजह से मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी का करियर, किसी का घर खराब हो भाई, मैं ऐसा बिल्कुल चाहता नहीं हूँ, ठीक है। इसलिए अगर किसी की इच्छा हो तो वो बता सकता है, then ये प्लेटफॉर्म आप ही का है, ये प्लेटफॉर्म है खिलाड़ियों के लिए, ठीक है। खिलाड़ी आए, अपनी चीज़ें बताएं, और ऐसा नहीं कि मैं दोनों दोनों तरफ आजकल मैं चीज़ें जो है वो दोनों तरफ देखता हूँ कि कोई सही बोल रहा है गलत तो नहीं बोल रहा, इसलिए अब यहाँ तो ऐसा है कि मशीन ने दिखा दिया तो इसलिए सीधे बोल सकते हैं, तो मशीन ने खोल दी भैया पोल, ठीक है, कैमरे ने। तो बताइए आप इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे, ये जो धांधलियां है ना सिलेक्शंस में, जो कौन थे सिलेक्टर्स, ये अब आप अगर जानते होंगे तो आप पूछिएगा उनसे भी क्यों, ठीक है, और ये बताइएगा, ठीक है, बताइएगा। और आपने भी ये जो मैच मैंने बोला था वो देखा कि नहीं, देखो 79 मिनट से आखिरी तक देखो और पूरा देखो, हाँ, प्लेयर्स की कंडीशनिंग देखो, प्लेयर्स का जो है टचेस देखो, पासेस देखो, विजन देखो, सब देखो और मेरे को बताओ कि एकदम सही सिलेक्शन था तो कोई बात ही नहीं है, आपको सही लग गया तो फिर तो सब सही है, ठीक है। तो बताइएगा आपके विचार, आपके थॉट्स ये धांधली के ऊपर, सिलेक्शन में धांधली, जो डिजर्विंग है वो गए तेल लेने और जो बस है आगे, ऐसा है। ये है Santosh Trophy, this is the reality of Santosh Trophy in these kind of streets, है ना। अच्छे टॉप स्टेट में तो अच्छे से चल रहा है, लेकिन जहां कचरा है वहां और गंध मच रही है।
तो आपके थॉट्स का मैं इंतजार करूंगा, कमेंट सेक्शन में आपके थॉट्स बताइएगा और वीडियो को दूर दूर तक पहुंचाइएगा। और अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो मध्य प्रदेश के हर फुटबॉलर तक ये चीज़ को पहुंचाइएगा, ताकि वो यहाँ की बारीकियों को, यहाँ के रियलिटी को जानते रहें और उसके दिमाग में चीज़ें आए कि उसको और क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। ये मैं बिल्कुल चाहूँगा, because हम चाहते हैं कि मध्य प्रदेश का football उस स्तर पे आए जहाँ पे बंगाल का है, जहाँ पे केरला का है, जहाँ मणिपुर का है, मिजोरम का है, ऐसे बड़े लेवल पे आए। तो ईमानदारी के साथ ही वहाँ पहुँच सकता है, बेईमानी के साथ तो नहीं पहुँच सकता, या धांधलियों के साथ तो नहीं पहुँच सकता। धांधली करो एक आध परसेंट कर ली, ठीक है, दस परसेंट कर ली, ठीक है, नब्बे प्रतिशत काम तो करिए, है कि नहीं? तो ये है रियलिटी, ये है, ठीक है। तो आपके थॉट्स का मैं इंतजार कर रहा हूँ, कमेंट में लिखिएगा और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।